पेंट की ये ऐप बनाते हैं। इसमें हम फिंगर से ड्रॉ कर सकते हैं और हम कलर चूज़ कर सकते हैं पेन का। हम पेन की जो विड्थ है उसको एडजस्ट कर सकते हैं। उसके अलावा हम इरेज़र का फंक्शन होगा तो हम मिटा सकते हैं। रीसेट का फंक्शन है और सेल्फी का फंक्शन है। हम अपनी सेल्फी लेकर सेल्फी के ऊपर ड्रॉ कर सकते हैं और फिर हम सब कुछ रीसेट भी कर सकते हैं। तो ये बहुत सरल ऐप है, इसको स्टेप बाय स्टेप बनाना सीखते हैं। तो हम app inventor dot M I T dot E D U website पर जाके क्रिएट ऐप्स क्लिक कर रहे हैं। मैं ऑलरेडी लॉग्ड इन हूँ। यहाँ जाके हम कह रहे हैं start a new project. Project का नाम बिना स्पेस दिए मैं लिख रहा हूँ पेंट ऐप। तो सबसे पहले हम जो हमारा यूआई है, बेसिकली हमारे पास यहाँ पर एक ब्लैंक कैनवस है और यहाँ पर बटन्स हैं जो कि कलर्स चूज़ करने देते हैं हमारे को ड्राइंग के। रीसेट का बटन है, इरेज़र है, एक स्लाइडर है जो हमारा जो पेन की विड्थ है उसको डिटरमिन करता है और एक सेल्फी का बटन है। तो हम सबसे पहले ये यूआई बनाते हैं। ड्राइंग एंड एनिमेशन में जाके एक कैनवस ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ और मैं इस कैनवस कंपोनेंट की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो सिलेक्ट कर रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ height fill parent, width fill parent और फिर मैं लेआउट में जाकर हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट ड्रैग कर रहा हूँ और इस हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट की मैं प्रॉपर्टी सेट कर रहा हूँ। इसकी हाइट मैं कह रहा हूँ मे बी सेवेंटी पिक्सल्स और इसकी विड्थ फिल पेरेंट और फिर मैं एक और हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट ड्रैग कर रहा हूँ जो मैं ये blue line previous horizontal arrangement के नीचे डाल रहा हूँ ताकि मुझे ये उसके नीचे मिले। और यहाँ जाकर भी मैं कह रहा हूँ हाइट जो है वो है सेवेंटी पिक्सल्स और विड्थ जो है वो है फिल फिल पेरेंट। अब मैं पहले हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट में बटन्स ड्रॉप कर रहा हूँ, तो जितने भी कलर्स आप चाहते हैं उतनी उतने बटन्स यहाँ ड्रॉप करेंगे। तो मैं पांच कलर्स बनाना चाहता हूँ, तो मैं जाके यूज़र इंटरफेस में बटन्स जो हैं वो ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ। तो एक, और ये मैं वर्टिकली अलाइन कर रहा हूँ, तो ये ब्लू लाइन जो है ये वर्टिकल है। फिर मैं इसको छोड़ रहा हूँ, तो ऐसे मैं एक दो तीन और मैं ऐप जो है वो टैबलेट के लिए डिज़ाइन कर रहा हूँ तो मैंने इसलिए टैबलेट साइज़ कर दिया यहाँ पर। और उसके बाद मैं दो बटन्स और लेकर आ रहा हूँ। तो मेरे पास ये पांच बटन्स हो गए हैं। मैं इनको रीडिज़ाइन कर रहा हूँ। बटन वन को मैं रीनेम कर रहा हूँ रेड बटन। इसकी मैं हाइट कह रहा हूँ 50 पिक्सल्स और इसकी विड्थ मैं कह रहा हूँ 70 पिक्सल्स और इसका मैं टेक्स्ट कह रहा हूँ रेड और इसका मैं बैकग्राउंड कलर सेटअप कर रहा हूँ रेड। तो इसी तरीके से मैं बाकी बटन्स जो हैं उनको भी सेटअप करता हूँ। तो हमारे जो पांच बटन्स थे कलर चूज़ करने के वो सेटअप हो गए हैं हमारे यूआई में। हम इसको रियल टाइम अपने कंपेनियन ऐप में देख सकते हैं। तो मैं यहाँ कनेक्ट में जाके एआई कंपेनियन सेलेक्ट कर रहा हूँ और मैं अपने एंड्रॉयड डिवाइस में जाके एमआईटी की A I two companion app launch कर रहा हूँ। मैं यहाँ कह रहा हूँ scan the Q R code और अब हम रियल टाइम देख सकते हैं कि हमारी, हम जो यूआई डिज़ाइन कर रहे हैं वो हमारे एंड्रॉयड डिवाइस में कैसा लगेगा। इसके बाद हम यहाँ पर नीचे चाहते हैं कि एक रीसेट बटन हो, एक इरेज बटन हो, एक स्लाइडर हो और एक और बटन हो सेल्फी लेने के लिए। तो मैं ये कंपोनेंट्स अब सेटअप कर रहा हूँ। स्लाइडर जो है वो हमारे को यूज़र इंटरफेस में जाके ही यहाँ पर ये कंपोनेंट मिलता है। जो हमारा स्लाइडर है, इस स्लाइडर की जो भी हम वैल्यू सेटअप करेंगे उसके हिसाब से जो हमारी पेन की विड्थ है वो चलेगी। तो मैं अभी वैल्यू डाल रहा हूँ, let's say जो मैक्सिमम वैल्यू है वो 50 ही है और मिनिमम वैल्यू मैं कह रहा हूँ 1। इसकी मैं विड्थ कर रहा हूँ 120 पिक्सल्स। ये जो हमारा यूआई है अब ये इस किस्म का नज़र आ रहा है। तो ये हमारे सारे कलर पिकिंग बटन्स हैं, रीसेट बटन है, इरेजर है, हमारा स्लाइडर है जो कि डिटरमिन करेगा लाइन की विड्थ, और ये बटन है जिससे हम सेल्फी लेंगे। तो यूआई सेटअप करने के बाद हम अब इनकी प्रोग्रामिंग करते हैं। तो मैं ब्लॉक्स में जा रहा हूँ तो सबसे पहले हम ड्रॉ करना सीखते हैं। तो कैनवस को सिलेक्ट करके मैं यहाँ पे बहुत ये जो कंपोनेंट है व्हेन कैनवस वन ड्रैग्ड ये लेकर आ रहा हूँ और इसमें मैं फिर जाकर कैनवस में ही यहाँ पर आ, हमारे पास बहुत सारे हैं कि draw an arc, draw a circle, draw a line, draw a point, draw a shape. मैं ड्रॉ लाइन का प्रोग्रामिंग ब्लॉक लेकर आ रहा हूँ। हम क्या कह रहे हैं कि जो हम ड्रॉ करेंगे हमारे कैनवस में, ये हमारी एक्स एक्सिस है और ये हमारी वाई एक्सिस है। तो हम मान लिया जाए इस कोऑर्डिनेट पर थे, इस एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट पर थे, और फिर हम वहाँ से अपनी फिंगर को ड्रैग करते हुए यहाँ तक ले गए। तो हम इस प्रोग्राम में ये कह रहे हैं कि draw a line from whatever was the previous position of X and Y to whatever is the current position of X and Y. तो हम यहाँ पर कह रहे हैं कि एक्स वन जो है वो है गेट प्रीवियस एक्स, यानी जहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट था फिंगर का वो, और वाई वन है हमारा गेट प्रीवियस वाई, और ड्रॉ इस लाइन के एंड पॉइंट्स क्या हैं जहाँ हमारी फिंगर ड्रैग होके हम रुके। तो हम एक्स टू में कह रहे हैं गेट करंट एक्स और वाई टू में कह रहे हैं गेट करंट वाई। हम इस सिंपल से प्रोग्रामिंग ब्लॉक में ही हमारी सारी जो ड्राइंग है वो हो गई है। तो हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं कि मैं अगर अपनी फिंगर को ले जा रहा हूँ तो जैसे जैसे मेरी फिंगर मूव कर रही है, हम हमारी वो जो ड्राइंग है, लाइन है, वो ड्रॉ होती जा रही है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं कि ये जो हमने यहाँ पे कलर सिलेक्ट किए हैं इनको हम कैसे प्रोग्राम करते हैं। तो इसके लिए मैं रेड बटन में जा रहा हूँ और मैं यहाँ कह रहा हूँ कि when red button is clicked, और फिर मैं कैनवस में जाके यहाँ पर एक प्रोग्रामिंग ब्लॉक देख रहा हूँ जो कि हमारी लाइन की जो कलर है उसको डिटरमिन करता है। तो वो है set canvas one paint colour two. तो ये हम सिलेक्ट करके, ये हमारा रेड बटन है, फिर मैं यहाँ कलर्स में जाके रेड को लाकर यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ। तो अब अगर हम ये अपने आ, अपने ऐप को रियल टाइम टेस्ट करते हैं तो रेड को मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ तो हमारी लाइन जो है वो रेड हो गई है। तो इसी तरीके से मैं इसको डुप्लीकेट कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं कह रहा हूँ when blue button is selected, हम यहाँ पर जाके जो भी ब्लू हमें पसंद है हम उसको सिलेक्ट कर सकते हैं और इसी को डुप्लीकेट करते हुए।
तो हम इसको टेस्ट करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने रेड सिलेक्ट किया तो मेरी रेड लाइन है, ग्रीन सिलेक्ट किया तो ग्रीन लाइन है, येलो सिलेक्ट किया तो येलो लाइन है, ब्लू सिलेक्ट किया तो ब्लू लाइन है, ब्लैक सिलेक्ट किया तो ब्लैक लाइन है। तो हमारा जो कलर पैलेट है वो अब चल गया। तो अब हम रीसेट का बटन देखते हैं। तो मैं यहाँ पर रीसेट का बटन सिलेक्ट करके व्हेन रीसेट बटन क्लिक्ड, तो हम रीसेट में चाहते हैं कि कैनवस जो भी में जो कुछ भी है वो क्लियर हो जाए। तो मैं कैनवस में जाके यहाँ से कैनवस क्लियर का प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ। अगर मैं यहाँ जाके अब रीसेट बटन दबाता हूँ तो हमारा कैनवस जो है वो क्लियर हो जाता है। उसके बाद हम इरेजर का बटन देखते हैं। तो इरेजर का बटन सिलेक्ट करके मैं फिर व्हेन इरेजर बटन क्लिक का प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ। हम इरेजर कैसे बनाएंगे? बेसिकली क्योंकि हमारा कैनवस वाइट है तो हम चाहते हैं कि इरेजर बटन जो हमारा है, हमने जो भी ड्रॉ किया है उसके ऊपर हम वाइट से ड्रॉ कर दें। तो एग्जैक्टली जो हम यहाँ सेट कैनवस कलर थे, हम मैं ये डुप्लीकेट कर रहा हूँ और मैं यहाँ कह रहा हूँ कलर इज़ वाइट। तो अगर अब मैं इसको टेस्ट करता हूँ तो मैंने अगर ग्रीन से ड्रॉ किया और फिर मैंने इरेजर सिलेक्ट किया, इरेज किया, तो ये इरेज हो रहा है, पर ये तो हम चाहते हैं कि इरेजर का साइज़ थोड़ा बड़ा हो। तो इरेजर का साइज़ थोड़ा बड़ा करने के लिए वापस कैनवस में जाके लाइन विड्थ का फंक्शन देख रहा हूँ और मैं यहाँ से ये सेट लाइन विड्थ ला रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ मैथ में जाके एक नंबर यहाँ पर हम डाल रहे हैं और हम कह रहे हैं set line width to let's say thirty. तो अब अगर मैं इरेजर का फंक्शन ला रहा हूँ तो हमारा जो इरेजर है वो बेटर काम कर रहा है। तो उसके बाद हम लाइन की विड्थ जो हमारी है उसको हम चेंज करना चाहते हैं। तो मैं ब्लॉक्स में जाके स्लाइडर सिलेक्ट कर रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि स्लाइडर की जो पोजीशन चेंज्ड है जो कि डिटरमिन करेगी हम हम जब उसको स्लाइड करेंगे, तो हम यहाँ पे जाके कह रहे हैं कि बेसिकली ये जो है ये लाइन विड्थ को चेंज करे। तो मैं ये कैनवस में लाइन विड्थ की कमांड को डुप्लीकेट करके यहाँ पर इंस्टेड ऑफ थर्टी यहाँ कह रहा हूँ कि जो भी हमारी थंब पोजीशन थी, थंब पोजीशन मतलब इस स्लाइडर में हमारी फिंगर कहाँ पर थी उसके हिसाब से डिटरमिन करे। इसको अगर हम टेस्ट करते हैं तो अगर मैं यहाँ पे स्लाइडर को कम कर रहा हूँ तो मेरी लाइन ये है, मैं स्लाइडर को थोड़ा बढ़ा रहा हूँ तो मेरी लाइन ये है, मैं स्लाइडर को बढ़ा रहा हूँ तो मेरी लाइन की विड्थ। तो ये कितनी विड्थ हो ये डिटरमिन होगा कि जो हमने डिज़ाइनर में जो हमारा स्लाइडर था उसकी जो भी वैल्यू रखी है। तो यहाँ मैंने मिनिमम वैल्यू वन रखी है। अगर मैं मैक्सिमम वैल्यू यहाँ टेन कर देता हूँ और फिर मैं स्लाइडर को मैक्सिमम कर देता हूँ, तब भी लाइन की विड्थ इतनी ही है, क्योंकि हमने पीछे उसकी मैक्सिमम जो विड्थ है वो कम कर दी है। तो मैं इसको वापस 50 कर रहा हूँ। तो इसके बाद हमारा लास्ट बटन जो है वो सेल्फी का बटन है। तो मैं सेल्फी के बटन के लिए वापस ब्लॉक्स में जाके सेल सेल्फी बटन सिलेक्ट कर रहा हूँ और कह रहा हूँ when selfie button is clicked. तो हम चाहते हैं कि जब सेल्फी बटन क्लिक हो तो हमारा कैमरा कॉल हो। तो कैमरा कॉल करने के लिए हम वापस डिज़ाइनर में जा रहे हैं और यहाँ पर मीडिया की ड्रॉअर खोल रहे हैं और मीडिया से ये कैमरा का जो कंपोनेंट है इसको हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहे हैं। तो ये हमारी कंपोनेंट लिस्ट में आ गया, यूआई में नहीं आया क्योंकि ये नॉन विजिबल कंपोनेंट है। तो अब हम वापस प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स में जाके हम कह रहे हैं when selfie button is clicked, यहाँ से हम <clears throat> यहाँ से हम कैमरा सिलेक्ट कर रहे हैं और हमारा सिंपल सा यहाँ पर प्रोग्रामिंग ब्लॉक है कि call the camera and take a picture. Picture तो आ जाएगी, फिर हम क्या चाहते हैं कि जो कैमरा ने पिक्चर खींची है वो हमारे कैनवस पे सेट हो जाए। तो उसके लिए हम फिर से अगर कैमरा में जाएं तो हमारे पास एक और यहाँ पे एक और प्रोग्रामिंग ब्लॉक है कि after picture what to do with the image. तो इसके लिए हम कह रहे हैं कि कैनवस में जो भी बैकग्राउंड है वो चेंज कर दो with whatever image that has been taken right now. तो यहाँ पर हमारा ये है सेट कैनवस बैकग्राउंड टू, तो हम इसको यहाँ डाल रहे हैं, हम यहाँ कह रहे हैं गेट इमेज। तो बेसिकली जब हम सेल्फी बटन दबाएंगे तो कैमरा कॉल होगा और हम पिक्चर ले सकते हैं। वो जो भी हम पिक्चर लेंगे after that picture has been taken, ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक कह रहा है कि set the canvas one background image to get whatever is the image taken by the camera. तो हम इसको टेस्ट करके देखते हैं। तो यहाँ पर मैं सेल्फी का बटन दबा रहा हूँ तो हमारा कैमरा कॉल हो गया। हम कैमरा को रिवर्स कर सकते हैं, मैं सेल्फी ले रहा हूँ तो ये सेल्फी हो गई, हमने सिलेक्ट किया तो ये हमारी ऐप में आ गई। और अब ऐप में जाकर मैं जो हमारे हमने जो भी सेल्फी खींची है उसको मैं पेंट कर सकता हूँ। अब अगर मैं यहाँ पर रीसेट करता हूँ तो हमारा जो जो हमने ड्रॉ किया था वो तो रीसेट हो गया, पर हमारी सेल्फी जो हमने खींची है वो रीसेट नहीं हुई। तो हमारे को जो बैकग्राउंड इमेज है वो रीसेट करनी है। तो मैं रीसेट बटन पे जाकर फिर मैं कैनवस पे जाके यहाँ कह रहा हूँ set the Canvas one background image two और हम सिंपल चाहते हैं कि ये सब वापस वाइट हो जाए। तो मैं यहाँ वाइट कलर सेलेक्ट कर रहा हूँ और अब अगर हम जाकर रीसेट बटन दबाते हैं तो हमारा पूरा कैनवस जो है वो रीसेट हो गया। आई होप आपको ये ऐप जो थी ये पसंद आई, ये बनानी बहुत सरल है। और अगर आप इस ऐप को अपने फ़ोन पे ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो जैसा मैंने अपने और वीडियोस में दिखा, समझाया है कि आप यहाँ जाके इमेज यूआई में एक टाइटल ऐड कर सकते हो इस इस ऐप का। फिर स्क्रीन में जाकर आप यहाँ पर कोई इसकी आइकॉन वगैरह डाल सकते हो और उसके बाद आप यहाँ बिल्ड में जाकर ये APK फ़ाइल क्रिएट करके उस APK फ़ाइल को अपने डिवाइस में ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो ये जो पेंट की ऐप है ये फिर आपके डिवाइस में रिजाइड करेगी।